Nagpur में महामेट्रो की टीम द्वारा की गई कड़ी मेहनत के कारण आनंद टॉकीज के समीप सीताबर्डी में रेलवे लाइन पर संतुलित कैंटिलीवर बनाकर तैयार हो गया है। कैंटिलीवर सीताबर्डी और कॉटन मार्केट स्टेशनों के बीच Nagpur मेट्रो के रीच फोर का हिस्सा है।
महामेट्रो का महाराष्ट्र में सबसे लंबा संतुलित कैंटिलीवर है और राज्य का अद्वितीय है। ऐसे कैंटिलीवर तीन महानगर दिल्ली, लखनऊ और कोच्चि में मौजूद है। Nagpur जंक्शन देश के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है। इस तथ्य को देखते हुए रेल पटरियों पर मेट्रो पुल का निर्माण करना महामेट्रो के लिए चुनौतीपूर्ण कार्य रहा। समय सीमा के भीतर काम पूर्ण करने की दिशा में पूरी तैयारी और प्रतिबद्धता के साथ महामेट्रो ने क्रॉसिंग के लिए एक सटीक समाधान निकाला। रेलवे अधिकारियों, सलाहकारों और विशेषज्ञों के साथ विस्तृत चर्चा के बाद और साइट निरीक्षण और सर्वेक्षण करने के बाद निर्माण, सुरक्षा के साथ साथ लागत के मामले में एक संतुलित कैंटिलीवर पुल बनाने का निर्णय लिया गया। संतुलित कैंटिलीवर पर कार्य 1 मई 2019 को शुरू किया गया था। यह 27 सितंबर 2021 को पूरा कर दिया गया। कोविड 19 महामारी के कारण 2020 और 2021 में निर्माण कार्य में लगे श्रमिकों का पलायन हुआ। इसके बावजूद विषम परिस्थितियों में महामेट्रो ने अपना काम जारी रखा। भारी यातायात के कारण गत में तीन घंटे के लिए रेलवे ब्लॉक कर दिए गए थे। इस कम समय में महामेट्रो ने जरूरी काम पूरा किया।
और वो कठिनाई का अंदाज़ आप इस बात से लगा सकते हैं कि राम झूले को बनने में जितना समय लगा, वो actual that was the time required. उसके बदले में हमने इसको कुल 28 या 29 महीने में पूरा किया है। और जो टेक्नोलॉजी यूज़ की है इसमें वो बिल्कुल डिफरेंट है। ये मोस्ट एडवांस्ड टेक्नोलॉजी वर्ल्ड की है और ये वर्ल्ड के जो सबसे बड़े बड़े ब्रिजेज होते हैं उसमें यूज़ की हुई है। और बैलेंस कैंटिलीवर ब्रिज बोलेंगे इसको टेक्नोलॉजी वाइज। और इसमें रेलवे ट्रैक के ऊपर चूँकि काम होना था तो सेफ्टी का बहुत बड़ा चैलेंज था कि काम होते वक्त रेलवे लाइन को, रेलवे ट्रेन्स को और पैसेंजर्स को कोई नुकसान ना हो। तो और हम लोगों ने रेलवे के साथ मिलके इसको सक्सेसफुली कंप्लीट किया। तो मैं अपनी टीम को कॉम्प्लीमेंट करना चाहूँगा। और इसमें बहुत बड़ा सहयोग बाकी एजेंसीज़ का भी है, गवर्नमेंट एजेंसीज़ का है, हमारी पब्लिक का है। बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन वहाँ के आसपास के एरिया में थे, तो Nagpur के आम लोगों का भी जो सहयोग मिला वो सबको धन्यवाद देता हूँ। हम लोगों का टारगेट दिसंबर 21 एंड तक ट्रेन चलाने का है और उसके साथ ही कंप्लीट रीच फोर जो सी ए रोड का राइट अप टू प्रजापति नगर, तो वो लाइन चालू होगी। तो that will be extension of blue line, aqua line. हम लोगों का आपको आश्चर्य होगा ये जान के कि मार्च 21 और ईयर 2021 महा मेट्रो के लिए बेस्ट एवर मंथ और बेस्ट एवर ईयर रहे हैं।
तो कोरोना के बावजूद हमारी टीम ने सारी दिक्कतों को ओवरकम करते हुए दिन और रात काम किया है। और फंड का आज की डेट में अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सब काम जो है अपने शेड्यूल के हिसाब से नॉर्मली चल रहे हैं। अगर कोई दिक्कत होगी तो बात करेंगे आपसे।
सेकंड फेज की क्या पोजीशन है फिलहाल?
वो प्रपोजल सेकंड फेज़ का Nagpur का बन के राज्य सरकार के अप्रूवल के साथ केंद्र सरकार के पास चला गया। वहाँ पे हमारा जो मंत्रालय है ministry of housing and urban affairs और फाइनेंस मिनिस्ट्री, वहाँ से भी अप्रूव हो गया और अब यूनियन कैबिनेट के सामने उसका सैंक्शन प्रस्तावित है। और जब भी इसकी सैंक्शन हमें मिलेगी आप लोगों को बता देंगे। ब्रॉडगेज मेट्रो आप सब जानते हैं कि Nagpur के आसपास के जो हमारे सैटेलाइट टाउन्स हैं उनको कनेक्ट करने के लिए ये प्रस्ताव है और उसमें हम रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ करते हुए मेट्रो सर्विस चलाएंगे एंड महा मेट्रो वो ट्रेन सर्विस को मैनेज करेगी। तो इंफ्रास्ट्रक्चर रेलवे का, रोलिंग स्टॉक अभी जो प्रपोज्ड है उसमें पीपीपी का प्रपोजल है कि रोलिंग स्टॉक जो है वो प्राइवेट पार्टीज इन्वेस्ट करके लाएंगी और महा मेट्रो उसको ओवरऑल मैनेज करेगी, रेवेन्यू कलेक्ट करेगी, air fare collection system install करेगी और फिर जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा इसका, रेलवे को जो चार्ज देने हैं, ट्रैक एक्सेस चार्ज रेलवे को दिए जाएंगे, जो इन्वेस्टमेंट जिनने किया है उनको जो मिलना है उनको दिया जाएगा। So like that it will be managed overall by Maha Metro.